नमस्कार, सब्भे कहानिया, चैनल में आपका स्वागत है, हमारी आज की कहानी है, लक्ष्मी और कुल्षणी दो बहनों की कहानी, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, एक राजा और ए राजा के राज्य में प्रजा चारों तरफ से सुखी थी, कोई प्रजा को दुख नहीं था, राजा अपनी पत्नी से भी बहुत प्रेम करता था और धीरे धीरे समय बीत रहा था और राजा के दिन बड़े खुसी के साथ व्यतीत हो रहे थे, राजा की पत्नी समय रहते भवती हुई और नौवे महीने उसने एक बेटी को जन्म दिया लेकिन भगवान की करनी कुछ और ही थी बेटी के जन्म के पश्चात ही रानी चल बसी जिससे राजा को बहुत सद्मा लगा राजा के मन में बैठ कया कि जो ये बेटी हुई है इसी के कारण रानी की मृत्यू ह हुई है क्योंकि राजा रानी को बहुत प्रेम करता था और राजा की हालत बिलकुल पागलों जैसी हुग गई थी वो अपनी बेटी को बिलकुल भी प्यार नहीं करता бы नहीं उसकी तरफ देखता था उसने कह दिया कि यह कोई लक्ष्मी नहीं हुई है इसी के कारण मेरी राजा को सब ने समझाया कि देखो जो हुनी थी वो हो गई क्योंकि रानी जो थी वो बड़ी धार्मिक प्रवृति की महिला थी भगवान शेव की बहुत पूजा करती थी लेकिन राजा ने अपनी बेटी को ही रानी की मौत का जिम्मेदार मान लिया और वो अपनी बेटी से बहुत नफरत करने लगा और धीरे धीरे राजा सदमे में पहुँच गया ना तो उसका राज काज में काम में मन लगता था और ना ही राजा किसी भी विशय में कोई अपनी राय देता था ये देखकर मंत्री, घर, रिश्टेदार सब को चिंता होने लगी अगर राजा इस तरीके से रहेगा तो राज्य का क्या होगा? पडोसी राज्य के जो राज्य है वो आक्रमन कर देंगे इस तरह तो हमारा राज्य, जो खुशाल राज्य है, बिलकुल मट्यामेट हो जाएगा इसकी तरक्की रूख जाएगी सबने राजा को खूब समझाया, लेकिन राजा के मन से रानी की जो यादे थी, वो निकल नहीं रही थी राजा की अबोज सी पुत्री रोती रहती, लेकिन राजा उसे नजर भर कर भी नहीं देखता था डासिया ही उस राजकुमारी का लालन पालन कर रही थी, राजा तो उसे कुल लक्ष्मी नहीं कहता था, और इसलिए उसका नाम ही कुल्षणी पढ़ गया अब घर, रिष्टेदार और मंत्रियों ने सलाह की अगर ऐसे हुआ तो कैसे चलेगा? इसलिए उन्होंने राजा से दूसरा विवाह करने का प्रस्ताव रखा, जो राजा को सही लगा क्योंकि राणी के गम को भुलाने के लिए ये भी जरूरी था, और उस अबोध बच्ची के लिए भी मा की जरूरत थी दासिया कब तक उसका पालन पोशन करती? उसे भी तो एक मा की जरूरत थी लेकिन जब दूसरी रानी आई तो, कहते हैं जब पिता ही प्रेम नहीं करता था, तो दूसरी मा क्या प्रेम करती? वो भी उससे नफरत करती थी, वो भला दूसरे के बच्चों को कोई क्यूँ अपनाने लगा, धीरे धीरे समय बीतने लगा, राज कुमारी अब एक साल की हो गई, और राजा तो उसे देखता ही नहीं था, वो ठुमक ठुमक कर चलती तो, भी राजा का मन नहीं पिघलता थ राजा तो बस उसे नफरत की नजरों से ही देखता था, इसका फाइदा दूसरी राणी उठाती थी, अब दूसरी राणी जो पेट से हो गई, और उसने भी एक कन्या को जन्म दिया, इस बार राणी जो सही सलामत थी, और लड़की का प्रसव भी सही से हुआ तो, राजा बहुत खुश था, कन्या होने की खुशी में राजा बहुत खुश था कि उसकी राणी बिलकुल ठीक थी, राजा ने खूब मिठायां बंटवाई खूब अच्छे से, दूसरी जो राज कुमारी हुई नामकरण संसकार करवाया, उसका नाम राजा ने लक्षमी रखा, बिकार ही रहती थी, उसे तो कोई फूटी आँख देखकर भी खुश नहीं था, लेकिन समय अपनी गती से बीत रहा था, धीरे धीरे राज कुमारी लक्षमी थी, उसको शिक्षा के लिए जो शिक्षा दिलाए गई, राज कुमारियों जैसे उसके सारे काम किये गए लेकि समय के जो कपड़े पुराने हो जाते हैं, उन्ही को कुलशनी पहनती थी, क्योंकि जब पिता ही प्रेम नहीं करता तो, दूसरा कौन देखने वाला था, बेचारी की मा तो थी नहीं, धीरे धीरे दोनों लड़कियां सयानी हो गई, अब रानी एक दिन कहने लगी, राजा स लड़कियां बड़ी हो गई हैं, इनकी शादी हमें करनी चाहिए, जो कुलशनी थी, वो बड़ी धार्मिक प्रवριती की थी, क्योंकि उसकी तो मा भी धार्मिक प्रवर्यती की थी, वो भोले बाबा की बहुत पूजा पाट किया करती थी, और जो लक्ष्मी थी, वो गहमंद में रहती थी कि उसे तो गहमंद था कि वो तो राजकुमारी है उसके पास मा और पिता दोनों का प्यार है लेकिन बेचारी कुल्षणी कहते जिसे माता पिता का प्रेम नहीं मिलता वे बच्चे कुछ ज्यादा ही समझदार होते हैं कुल्षणी बड़ी ही समझदार थी वो बेचारी चुप रहती और लेकिन महल के लोग उससे पूरी हमदर्दी रखते थे और लक्षमी भी उसे डांटती रहती थी और राजा तो अपनी बेटी लक्षमी को देखकर फूला नहीं समाता था और कुल्षणी को देखकर तो वो रास्ता बदल लेता था बेचारी कुल्षणी भी अपने पिता का प्यार चाहती थी लेकिन राजा कभी उसे अपनी आँखों के आगे भी नहीं आने देता था राजा ने सक्त हिदायत दे रखी थी कि जब भी वो महल में आए तो कुल्कर्णी उसके सामने ना आए इस बात का पूरा ध्यान रखा जाता था लेकिन चाहे राजा कितनी भी नफरत करता था बेटी की शादी तो करनी ही थी थी तो वो राजा की बेटी एक दिन राणी ने राजा से कहा राजा साहब दोनों बेटियां बड़ी हो गई है इनके लिए कोई लड़का तलाश किया जाए राजा कहने लगा हां राणी विवाह तो करना पड़ेगा और जितनी जल्दी हो जाए अच्छा है इस कुल्षणी का साया हमारे महल से हट जाए राणी तो वैसे ही कुल्षणी को नफरत करती थी उससे सारे काम कराती थी और वो तो वैसे ही चाहती थी कि कुल्षणी दुखी रहे इसलिए उसने कहा कि राजा साहब कुल्शनी बड़ी है पहले उसकी शादी कर दीजिए राजा ने कहा उसकी शादी क्या करनी है जैसी वह है ऐसा उसके लिए लड़का देख दिया जाएगा राणी कहने लगी अरे राजा साहब उसके लिए तो कोई अंधा भिखमंगा लड़का ही सही रहेगा वो कहां राज महलों के लायक है जहां भी जाएगी वहां का बेड़ा गर्क कर देगी यहां तो अपनी मा को होते ही खा गई वहां भी ना जाने क्या हो और हमें क्या क्या सुनना मिले राजा कहने लगा राणी साहिबा आप बिल्कुल ठीक कह रही हो राजा ने तुरंथ ही अपने जो नाई और ब्राह्मन को बुलवाया अपनी सभा में और उन्हें कहा कि कुलकर्णी के लिए एक अंधा वर देख कर आओ अब नाई और ब्राह्मन जो कुलशनी के लिए वर की तलाश में चल दिये चलते चलते वे बहुत दूर एक गाव में पहुँचे वहाँ उन्होंने देखा एक भिखारन थी उसका एक बेटा था जो मा बेटे दोनों भीक मांग रहे थे बेटा अंधा था घर के नाम पर एक फूस की जो टूटी फूटी सी जोपडी थी नाई और ब्राहमन उसे देखकर खुश हो गए क्योंकि उन्हें कई दिन हो गए थे और काफी समय लग गया था जैसा राजा ने बोला था वैसा ढूंडने के लिए आज उनकी नजरों के सामने ऐसा ही वर था इसलिए नाई और ब्राहमन था वो उस भिखारन के पास गए और उससे कहने लगे माई हम तेरे बेटा के लिए एक बहुत ही अच्छा रिष्टा लाए हैं भिखारन पहले तो हसी और फिर कहने लगी क्यूं भाया क्यूं भिखारन का मजाक उड़ा रहे हो भला मेरे अंधे बेटे से कौन विवा करेगा तब जो नाई था वो कहने लगा अरे माई हम तुम्हारे बेटे के लिए बहुत ही अच्छा रिष्टा लाए हैं और वो भी राज महल से लाए हैं ये सुनकर तो भिखारन को विश्वास ही नहीं हुआ वो तो तुरंत राजी हो गई की राज महल से उसकी बहु आएगी चाहे वो कुछ भी नालायक कैसी भी हो लेकिन राज महल से तो नाता जुड़ी ही जाएगा और उसके साथ कुलशनी का रिष्ट तै करके नाई और ब्राहमन अपने राज लोट आए और उन्होंने आकर राजा को सारी बात बताई राजा ने कहा कि ठीक है जैसा लड़का चाहिए था वैसा मिल गया और राजा ने जो कुलशनी का विवाह उस अंधे भिकारी के साथ कर दिया और दान दहेज के नाम पर भ विदा होकर अपने ससुराल आ गई ससुराल आई तो देखी वहां तो वो महलों में रहती थी चाहे कुछ भी था तो राजकुमारी जब अपने ससुराल आई तो देखा कि एक टूटी फूटी जोपड़ी है बैठने के लिए भी सही से जगह नहीं थी बेचारी ने आकर जीवन साथ ही होता तो कम सही तो हम दोनों कुछ कमा कर लेते लेकिन जो मेरा पती है वही मेरे लिए परमेश्वर है अब मुझे जिस भी रूप में मिला है मैं हमेशा इसका साथ निभाऊंगी और अपनी सासु मा से वो कहने लगी मान जी जो भी घर में है वे खाना बनाने के लिए मुझे दे दीजिए, क्योंकि उसकी सास और उसका पती भीक मांगते थे, जो दो चार रुपे होते थे, उन्हीं से उनका घर खाना बनता था, आधी बार तो उन्हें भूखा ही सोना पड़ता था, लेकिन लक्ष्मी ने जो भी पैसे मिले, उनसे उसने जो खाना बना अपनी सासु मा और अपने अंधे पती को खाना खिलाया और जो बाद में बचा खुचा वो ग्रहन कर लिया और भोले बाबा की मर्जी मानकर उनके साथ बड़े प्रेम से रहने लगी। अपने नाई और ब्राहमन को बुलाया और कहा की एक अच्छे से राजा का बेटा राजकुमार जो की अच्छा राजकुमार अच्छा बड़ा राज्य होना चाहिए जिसमें हमारी लक्षमी बेटी का विवाह तै करना चाहिए। नाई और जो ब्राहमन था वो लक्षमी के लिए वर्ड धूंडने चल दिये और एक चक्रवर्ती राजा के यहां पहुँचे और लक्षमी क्योंकि देखने में सुन्दर भी थी और वहाँ पर जो राजकुमार था राजा का एक ही था और वो भी चक्रवर्ती समराट बनने किया बेचारी कुल्षणी उधर अपने जैसे तैसे दिन काट रही थी और लक्षमी तो एशो आराम से आई थी और रानी बनकर ही रही उधर राजकुमारी थी मा बाप का प्यार मिला इधर भी उसे अच्छा राजमहल और चक्रवर्ती समराट जैसा पती मिला अब कुल्ष अच्छा है कि हम कोई काम कर लें उसकी सासु मा कहने लगी बेटी बहु मेरे घर की तो तुझे कुल्षणी कहते हैं लेकिन तू तो मेरे घर की लक्षमी है तू जो कहेगी मैं मान लूँगी वो कहने लगी मान जी इन पैसों से मैं कुछ खर्बूजे खरीद कर लाती हूँ गर्मियों का समय है खर्बूजे और तर्बूज इस मौसम में बहुत बिक्ते हैं मैं उन्हें बेचूंगी और उससे अपना गुजारा करेंगे कम से कम हम अपने आत्म सम्मान से तो रहेंगे आप भीख लेने जाती हो दस लोग आपको ठुकराते हैं कोई एक दो तरस खाकर भीख देता है मुझसे ये देखा नहीं जाता कि लोग आपका अपमान करें इसलिए आज से आप घर पर रहो और मैं ये तरकारी भाजी बेचने जाया करूंगी उसकी सासु मा बोली बेटी तो नहीं है कहां जाएगी वो कहने लगी नहीं मान जी आप घर में रहो वो बोली ठीक है अब उन पैसों के जो भी थे उसने एक डलिया ली और उसमें कुछ तर्बूज और खर्बूजे रख लिए और लेकर चल दी और जंगल के रास्ते पर एक मंदिर था उसी मंदिर के सामने जाकर बैट कई बड़े ताजे ताजे खर्बूजे थे और गर्मियों में तो खर्बूज तर्बूज लोगों को बहुत ही पसंद आते हैं इसलिए हाथो हाथ कुल्षणी के खर्बूजे और तर्बूज बिग गए उसके सारे उसने बेच दिये अब उसके पास सिर्फ दो खर्बूजे रह गए उसी समय सायोग से माता पार्वती और महादेव जी उसी रास्ते से गुजर रहे थे माता पार्वती कहने लगी शंकर जी देखो खर्बूजे की महत यहां तक आ रही है मुझे तो खर्बूजा खाना है शंकर जी कहने लगे अरे पार्वती तुम भी किस चक्कर में पढ़ रही हो चलो कैलाश चलते हैं तभी तो तुमने कहा था कि मुझे पृत्वी पर भ्रमन करना है और मैं तुम्हें घुमाने के लिए ले आया तो अभी तुमने कौन सी रट लगा ली कहते हैं ना कि जो नारी हट होती है वो मनवा के ही रहती है वो कहने लगी नहीं नहीं महादेव मुझे तो उस रास्ते से जाना है देखो उधर खर्बूजे की बड़ी अच्छी खुश्बू आ रही है कैसी ताजे ताजे उसके पास खर्बूजे हैं और वो तो आपकी भगत है अब पार्वती माया और भोले बाबा ने बुढ़े बुढ़िया का भेश धारन किया और पहँच गए कुल्शनी के पास कुल्शनी के पास दो खर्बूजे थे उन्होंने बिलकुल ऐसा भीश बनाया पत्ते फटे हुए चीथडे बिलकुल गंदे से और जाकर कहने लगी बिटिया हम भूखे हैं क्या हमें कुछ खर्बूजा खाने को मिलेगा तो कुल्शनी कहने लगी हां माय आप बैठो इतनी गर्मी पड़ी हुई है कुल्शनी के पास थोड़ा पानी था पहले उसने भोले बाबा और मैय पार्वती बने हुए बूड़े लोगों को पानी पिलाया और आराम से बिठाया और एक-एक खर्बूजा जो दो खर्बूजे उसके पास बचे हुए थे वो उन्हें खाने को दिये तो पार्वती मैया कहने लगी बिठा हमारे पास तो तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है हम कहां से पैसे देंगे खर्बूजे तो हमने खा लिए वो कहने लगी कोई बात नहीं मैया आज मैं खर्बूजे बेचने आई थी आप तो बूरी मा हैं, मेरी कोई मा नहीं है, और आपने मुझसे इतने प्यार से बेटी कहा है। बेटी शब्द सुनने के लिए तो मैं तरस गई थी कभी मेरे पिता ने भी मुझे बेटी का प्यार नहीं दिया और तब पार्वती बनी बूरी मा कहने लगी बिटिया काफी दूर से चल कर आई हूँ मेरा सांस चल रहा है और मेरे पैरों में बड़ा दर्ध हो रहा है और पार्वती मैया वही बैठ कर निधाल हो गई तब कुल्षणी ने देखा कि पार्वती मैया जो की बूरी थी उसे क्या पता था कि यह तो साक्षात भोले बाबा और माता पार्वती है उसने कहने लगी मैया लाओ, मैं तुम्हारे पैर दबा देती हूं और वे बड़े प्यार से उस बूरी माई के पैर दबाने लगी ठंडी ठंडी हवा चल रही थी पार्वती मैया को नीन्द आ गई पार्वती मैया को नीन्द आ गई तो जो कुल्षणी थी वो अपने आचल से मैया के मूह पर हवा करने लगी ताकि कोई मक्खी मच्छर उन्हें परेशान न करे और भूले बाबा भी उधर लेट गए जब पार्वती मैया की आँख खुली तो बड़ी प्रसन हुई कहने लगी बिटिया तूने तो हमारी बहुत सेवा की है और हम तो हमारे पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है वो कहने लगी कोई बात ना मैया मेरी कोई मा नहीं है तुम्हारी सेवा करके तो मुझे मा जैसा अपनापन मिला है ऐसे लगा जैसे तुम मेरी मा हो तब कुल्षणी से वह कहने लगे तो अच्छा बेटी अब हम चलते हैं और जाते हुए कहने लगी माता पार्वती भोले बाबा से की सुनिये आपकी जोली में कुछ है तो इस बेचारी बिट्या को दे दो भोले बाबा कहने लगे की मेरे पास क्या है तब ही पार्वती मैया कहने लगी वो भभूती निकाल कर दे दीजिए भोले बाबा के पास तो भांग, धतूरा, भभूती यही चीज होती है और भोले बाबा की जोली से माता पार्वती ने भभूती निकाल कर जो कुल्षणी को दे दी वी बड़ी खुश हुई, उसने आचल पसार कर वो भभूती ले ली और खुशी-खुशी अपने घर चल दी घर आकर वो अपनी सासु मा से कहने लगी मा, आज एक बूरी मा और बूरे बाबा की सेवा करके मुझे असीम आनंद मिला और देखो मा, आज की कमाई, आज मेरे सारे खर्बूजे भी बिक गए मा, अब तुम्हें और जो उसका पती था उसके लिए वो कहने लगी उनको कहीं भी भीख मांगने जाने की जरूरत नहीं है अब हम मेहनत से काम करेंगे और भोले बाबा की किरपा रही तो हम सम्मान की जिंदगी जिएंगे हमें भीख नहीं मांगना उसकी सास कहने लगी कुल्षनी बेटा मैं तो तुझ जैसी बहु पाकर निहाल हो गई मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि कभी मेरे बेटे का विवाह भी होगा लेकिन मुझे नहीं पता था मेरे बेटे के नसीब में इतनी संसकारी बहु लिखी थी मैं तो भगवान की बहु थी रिनी हूँ कि भगवान ने मेरे बेटे की किस्मत में तुम्हें लिख दिया वो कहने लगी मा आज एक बूड़े बाबा और बूड़ी अम्मा आई थी उन्होंने मुझे ये भभूती दी है इसका मैं क्या करूं तब उसकी सास बोली बेटा अभी अब जो मैं उसका बेटा था उसको आने दे जैसे वो बोलेगा वैसे ही करना शाम को जब उसका पती आया तो वो कहने लगी स्वामी आज मुझे ये भभूती दी है एक बूड़े बाबा और बूड़ी मा ने इसका मैं क्या करूं तब उसका पती कहने लगा एक काम करो घर के चारों कोने में इसे बुर्क दो और जो बचे उसे कुछ संदूक में रख दो और पूरे घर में इसे छिटका दो बाकी का जो हमारा तुलसी का गमला उसमें डाल दो वो बोली ठीक है अब कोई लक्षे नहीं है क्योंकि शाम तो हूँ ही गई थी चारों कोने में उस भभूती को छिटक दिया और जो बची उसे तुलसी के गमले में रख दिया और कुछ संदूक में रख दी रात को खाना बनाया खाना खाकर अपनी सासू मा को खिलाया अपने पती को खिलाया फिर खुद खाकर घर की सफाई करके सो गई सुबह उठती है तो क्या देखती है कि उसकी जोपडी की जगर तो बहुत ही सुन्दर महल बन गया चारों कोने जंजना रहे हैं हीरे मोती चमक रहे हैं धन के अंबार लगे हुए अन्न और धन से घर भरा हुआ है ये देख कर तो उसको बड़ा अचमभा हुआ वो दोडी दोडी अपनी सास के पास पहुची और कहने लगी सासु मा से मान जी उठिये, मान जी उठिये देखिये क्या चमतकार हो गया उसकी सासु मा की आँख खुली तो उसने अपने घर उसकी पहचानने में नहीं आ रहा था वो कहने लगी अरी कुल्षणी क्या हम तेरे मायके में आ गए है आज तक तो तेरे पिता ने कभी मुर कर नहीं देखा लेकिन मैं तो सोई हुई थी कब मुझे यहां लेकर आ गई तो तब वो कहने लगी कोई लक्ष ने नहीं मांजी यह मेरे पिता का घर नहीं यह तो हमारा घर है देखिये शायद यह भोले बाबा की और माता पार्वती की अनुकंपा हुई है उन्हीं की किरपा से मेरे भाग्य बदल गए है देखो शायद वे बूरे बाबा और बूरी मा कोई और नहीं साक्षात भोले बाबा और माता पार्वती थे जिनको मैं पहचान नहीं पाई और वो रोने लगी की भगवान साक्षात मेरे पास आए और मैं उनको पहचान नहीं पाई उसकी सासु मा ने कुलकर्णी का धीरज बंधाया तभी उसके पती की आँख खुली तो वो चिलाते हुए बोला अरे कुलशनी से और अपनी मा से की मा देखू मुझे सब कुछ दिखाई दे रहा है अब मैं अंधा नहीं रहा ये देख कर तो कुलशनी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा कि उसके पती की आँखें आ गई उसे और क्या चाहिए था अब उसका पती भी किसी राजा से कम नहीं था अब उन्होंने कहा कि जब इतनी बड़ी किरपा हुई है तो क्यों न हम एक अच्छा सा भोले बाबा और माता पार्वती की शिवचर्चा करवाएं जिससे की लोगों को बुलाएंगे अपने यार नाते रिष्टेदारों को बुलाएंगे और भंडारे कराएंगे उसकी सासु मा कहने लगी बेटी मेरे तो घर की तू लक्षमी है जैसा तू करना चाहे वैसे कर अब उसने अपने घर में जो एक कथा रखे उसने सब रिष्टेदारियों में न्योते भिजवाए अपने माय के भी भिजवाए अपनी बहन के भी भिजवाया और सब उसकी जो कथा में आए लेकिन उसके पिता को तो अपने उपर बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी कि मैंने बेटी के साथ ऐसा किया लेकिन उसका नसीब देखो नसीब के आगे किसी की नहीं चलती मेरे चढ़ाने से क्या होता है जब भगवान ने उसका नसीब स्वयम अक्षरों से लिखा है लेकिन उसके पिता और मा को जो सौतेली मा थी उसे बड़ा अफसोस था क्योंकि जब कुलशनी की और लक्षमी की शादी हो गई थी तभी उसके पिता कोडी हो गए थे और कोडी रोग ऐसा था कि उसके पिता ठीक नहीं हो रहे थे जिसे उनका राजपाट भी धूमिल होता जा रहा था क्योंकि जब राजा ही राज करने वाला मजबूत ना हो तो राज्य तो जो गरीब होता ही जाएगा उसमें घुसपैट होने लगी थी उसका पिता एक नाम का राजा रह गया था जब उसकी बहन लक्ष्मी आई क्योंकि लक्ष्मी तो पहले से ही घमंडी थी लक्ष्मी को बात बात पर वो जो ताने मारा करती थी जब आई तो उसने देखा कि कहां तो मैं तो चक्रवर्ती समराट की बीवी हूँ रानी हूँ, चक्रवर्ती रानी हूँ और मेरा पती इतना बड़ा राज्य का मालिक है लेकिन यह महल और इसके ठाट बाट तो मुझसे भी ज्यादा अच्छे हैं वे कुल्षणी से कहने लगी कि कुल्षणी तुझे ये सब कहां से मिला कैसे मिला तो कुल्षणी ने सारी बाते अपनी बेहन को बता दी अब उसके मन में तो फिर से लालत समा गया वो तो किसी भी कीमत पर कुल्षणी को नीचा दिखाना चाहती थी वो तो चाहती थी कि उससे उपर कुल्षणी हो ही नहीं सकती लेकिन जिसे भगवान उठाना चाहे उसे कौन रोपने वाला होता है उपर उठाने वाला तो भगवान है किसको कब क्या बना दे वो तो भोले बाबा की किरपा के आगे भी नत्मस तक है कब किसको उचा उठा दे कब किसको नीचा दिखा दे यह कोई नहीं जानता अब जो कुल्षणी से पूछ कर उसकी बहन ने कहा अपने पती से देखो जी मैं भी जो खर्बूजे बेचने जाऊंगी उसका पती कहने लगा अरे लक्ष्मी तुम ये कैसी बाते कर रहे हो हमारे राज्य में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है अरे वो तो तेरी बहन इतनी गरीब थी उसकी सच्ची श्रद्धा और भक्ती देखकर उस पर भगवान ने किरपा की है तो क्यों जलन के मारे मरी जा रही है तेरे पास किस चीज की कमी है लेकिन लक्षमी नहीं मानी वो कहने लगी नहीं जी मुझे तो खर्बूजे बेचने जाना है वो बोला ठीक है अगर नहीं मानती है तो कर अब वो कुलशनी की बहन लक्षमी जो लेकर खर्बूजे एक डलिया में जाकर बेचने के लिए एक मंदिर के पास जाकर बैठ गई सायोग से उस दिन भी माता पार्वती और भोले बाबा आ रहे थे खर्बूजे बड़े ही ताजा ताजा थे पार्वती मैया भोले बाबा से कहने लगी कि देखो जी मुझे तो खर्बूजे खाने है गर्मी का मौसम है और यह चीज गर्मी में ही खाई जाती है भोले बाबा ने बहुत समझाया लेकिन लक्ष्मी पार्वती जी नहीं मानी उन्हें तो लक्ष्मी जी के लक्ष्मी के जो खर्बूजे पसंद आ रहे थे अब उन्होंने फिर से बूड़े का भेश बनाया और एकदम से ऐसे भिखारियों जैसा फटे भेश बनाकर उसके पास पहँच गए लक्ष्मी का तो उस दिन एक खर्बूजा भी नहीं बिका था अब वो गई और पार्वती मैया कहने लगी बिटिया बहुत भूख लगी है गर्मी के मारे दम निकल रहा है बहुत प्यास भी लगी है और थोड़ा सा पानी पिला दे और हमें थोड़ा खर्बूजा खाने के लिए दे दे तो लक्ष्मी कहने लगी अरे हट सुबह से बोहनी तक तो हुई नहीं है कहां से भिखारी चले आए मांगने के लिए अब पार्वती मैया और भगवान से एक दूसरे की तरफ देखकर मन ही मन मुस्कुरा उठे और उधर बैट गए वो डंडी उठा कर कहने लगी अरे परे हटो कितने गंदे लोग पीछे हटो दिखाई नहीं देता मैं खर्बूजे बेचने के लिए आई हूँ और अभी तक मेरा खर्बूजा नहीं बिका है और जब भगवान शंकर और माता पार्वती आएंगे तो उन्हें मैं क्या दूँगी पीछे हटो अब वो जो उसने खर्बूजे नहीं दिये सुभा से शाम हो गई एक भी खर्बूजा नहीं बिका फिर वो उठकर चलने लगी तो कहने लगी अरे मैं जा रही हूँ मा जी क्या तुम मुझे थोड़ी भभूती नहीं दोगी कुलकर्णी को तो तुमने भभूती दी थी उसने सोचा था कि भगवान शायद साक्षात आय थे जब भगवान और पार्वती मैया साक्षात नहीं आय तो उसने उस बुढ़िया से ही कहा तो पार्वती मैया कहने लगी अरे हाँ शंकर जी से इसे थोड़ी भभूती दे दीजिए शंकर जी ने अपने जोले में हाथ डाला और लक्षमी को भभूती दे दी लक्षमी लेकर उसे खुशी खुशी आ गई और आकर अपने पती से कहने लगी देखो जी मैं भभूत लाई हूँ और उसने सारे घर में छिटक दी और बड़े ही खाना खाकर चाहे कोई खाए या ना खाए खाकर सो गई सुभा उठी उसे सारी रात पहले तो नींद नहीं आई कि सुभा उठेंगे तो हीरे मोतियों के अंबार लगे मिलेंगे ये सोच सोचकर वो बड़ी खुश हो रही थी लेकिन जैसे ही सुभा उठी तो क्या देखती है उसके महल की जगर एक जोपड़ी बन गई और कीडे मकोडे भिन भीन रहे थे अब तो लक्षमी मुंड पकड़ कर रोने लगी कहने लगी है भगवान गाल गलोच करने लगी कुल्षणी को इसने मेरे साथ क्या कर दिया अब उसका पती उसे समझाने लगा देखो लक्षमी तुमने जो लालच में आकर सब किया है तुम्हारी बहन दिल की अच्छी थी तुमने उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया भगवान ने उसकी नियत उसकी भक्ती देखकर उस पर किरपा करी लेकिन तुम लालच में थी अपना जो पास में था तुमने वो भी खो दिया जो अपने पास होता है उसी में सबर तुम्हें करना चाहिए था उसके पती ने उसे खूब समझाया लेकिन लक्ष्मी अपनी बहन कुलकर्णी को ही कहने लगी उसकी काली छाया पढ़ गई हम पर इसलिए हमारे साथ ऐसा हुआ है उसके पती ने उसे डांटा और कहा लक्ष्मी अभी भी सुधर जाओ और तब उसके माएके में ये खबर पहुँची तो राजा और रानी जो की राजा कोड़ा हो गया था वो और उसकी माँ जैसे तैसे हुआ उन्हें देखकर लक्ष्मी कहने लगी दूर हटो, दूर हटो मुझे ऐसे माँ बाप की जरूरत नहीं है जो जो कोड़ा हो मैं ऐसे माँ बाप को नहीं रखूंगी मुझसे दूर रहो उसके माँ बाप तो अपनी बेटी का दुख में दुखी होने के लिए आये थे लेकिन उसकी बेटी ने उन्हें छिटका दिया और जब ये बात कुल्षणी को पता चली कि उसके माता पिता भी दर्द के भिखारी हो गए है और उसकी बेहन के साथ ऐसा हो गया है कि उसका राजपाट भी जो सब नश्ट हो गया है तो वह कुल्षणी अपने पती के साथ आई और अपना आधा धन देकर अपनी बेहन का राजपाट बसाया और अपने माता पिता को अपने साथ ले गई और उनकी बहुत सेवा की और भगवान की कृपा से और कुल्षणी की सरधा और भावना से और भोले बाबा के आशिरवाद से जो उसके माता पिता ठीक हो गए अब उन्हें अपनी गलती का पूरा एहसास था की जिसे वो कुल्षणी समझ रहे थे वो तो साक्षात लक्षमी थी और वो अपनी गलती के लिए भोले बाबा से क्षमा याचना करने लगे और अपनी बेटी को लक्षमी को बुलाने लगे उनका राजपाद भी लौट आया था और पहले की तरह कुल्षणी का पिता राजा बन गया और फिर से राजपाद करने लगा और अब कुल्षणी को हर तीच त्योहार पर सब पर बुलाने लगे और अपनी बेटियों को बहुत प्यार करने लगे हे भोले बाबा, जैसे कुल्षणी को पीहर मिला, पीहर में उसका मान सम्मान बढ़ा ऐसे ही जो ये कथा सुन रहे हैं, उनके मायके में भी उन बहनों का मान सम्मान बढ़े उनका भी जो उनकी भी इज़त हो, उनके भी भाई भाभी उन्हें बहुत प्यार करें और उनकी सभी मनोकामना पूरी हो समय समय पर बेटियों का मायके जाना बना रहे दोस्तों जो ये कहानी सुन रहे हैं और जो ये कहानी कह रहे हैं है भोले बाबा उनकी सभी मनोकामना पूरी करना तो दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं और सभ्य कहानिया चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले मिलते हैं एक नई कहानी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद